हेलो दोस्तों, मैं doctor Jyoti Pandey, welcome to my YouTube channel that's Pandey's dental clinic. आज मैं आप लोगों के साथ dental abscess के बारे में बात करूंगी। Dental abscess का मतलब ये कि आपके दांतों में, मसूड़ों में या फिर उससे रिलेटेड जितने भी पस बनते हैं उनके बारे में। तो ये जो डेंटल एब्सेसेस होती हैं वो मुख्यतः चार तरह की होती हैं। सबसे पहले वाले जो एब्सेस होते हैं उनको हम लोग Pericoronal abscess बोलते हैं। Pericoronal abscess का मतलब ये हुआ कि जब भी कभी दांत जैसे निकल रहे हैं, जैसे अकली की दांतें जब निकलती हैं तो उस समय वो पूरी तरीके से अच्छे से निकलने नहीं पाती एक बार में और थोड़े-थोड़े करके निकलती हैं। तो उस कंडीशन में वहाँ के जो मसूड़े हैं वो चढ़े हुए रहते हैं दांतों के ऊपर और बीच में दांत और मसूड़ों के बीच में एब्सेस जैसा बनने लगता है खाना फंसने की वजह से, जिसकी वजह से मुंह में महक जैसा भी बनने लगता है। तो इससे जो एब्सेस होता है उसी को हम लोग Pericoronal abscess बोलते हैं। वो मेनली दांत और मसूड़े जो बीच में मिलकर के पॉकेट जैसा जो फॉर्म करते हैं उसकी वजह से ही होता है। इसकी फ़ोटोज़ आप जो देख रहे हैं तो उसमें आप स्पष्ट समझ सकते हैं कि ये मेनली आपके अक्ल के दांत या जब आपके मोलर्स लास्ट वाले जब निकलते हैं तो उस कंडीशन में होता है। सेकेंड जो एब्सेस होता है उसको हम लोग PERIAPICAL abscess बोलते हैं। उस कंडीशन में क्या होता है कि जब भी कभी दांत में बहुत ज़्यादा कीड़े लगे हुए होते हैं या फिर दांत टूट जाते हैं या फिर दांतों की सिर्फ जड़ें बची हुई होती हैं, तो उस कंडीशन में दांत की जड़ों के सबसे नीचे वाले भाग में, जो कि अभी आपको रेडियोग्राफिकली चित्र दिख रहा होगा, कोरोनल एब्सेस का है। एब्सेस का मतलब पस हुआ, नॉर्मल इसको हम लोग मवाद या फिर पस बोलते हैं। तो ये अक्सर जब हम लोग मुंह को देखेंगे और मुंह के दांतों के मसूड़े के पास कुछ पिंपल्स जैसा या फोड़ा या फुंसी के जैसा जो दिखाई देता है उसी को हम लोग PERIAPICAL abscess कहते हैं। नेक्स्ट जो होता है वो होता है Gingival abscess. जब कभी मुंह में बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब होती है, ओरल हाइजीन अच्छे से मेंटेन नहीं किया जाता है, तो उस कंडीशन में हमारे दांतों और मसूड़ों के बीच में टार्टर इकट्ठा होने लगते हैं, वही बहुत ज़्यादा कैल्सिफाइड होने लगते हैं, तो पत्थर जैसे बड़े-बड़े मोटे-मोटे कैलकुलस बनने लगते हैं, जिसको कि आप आसानी से मुंह में देखकर भी समझ सकते हैं। तो ये जब कंडीशन होता है तो उसके आसपास की मसूड़े जो हैं वो सूजन स्टार्ट कर देती हैं। उसके बाद जब आप नॉर्मल ब्रश करते हैं या फिर हाथों से भी कभी चोट लग जाता है तो भी वहाँ से खून आने लगता है। फिर धीरे-धीरे ये एब्सेस होने लगता है, इसी को हम लोग Gingival abscess बोलते हैं। एक लास्ट होता है वो Periodontal abscess बोलते हैं उसको। जब Gingival abscess बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में वहाँ पे पेरियोडोंटल टिश्यूज़ होते हैं और नीचे जो जड़ों के पास कुछ बोन लॉसेज होने लगती हैं और दांतों और मसूड़ों के बीच में जो ट्रायंगुलर सा स्पेस होता है, वहाँ पे भी पस या मवाद जो है वो बनने लगता है। इस कंडीशन में दांत में भी थोड़ी मोबिलिटी या दांत भी थोड़ा बहुत हिलना स्टार्ट हो जाता है, जिसको कि आम भाषा में पायरिया भी बोलते हैं। तो आज मैंने आप लोगों को ये बताया कि दांतों में ये बहुत सारे तरीके से एब्सेस बनने लगते हैं, ये सारे का ट्रीटमेंट जो है वो पॉसिबल होता है। तो कभी भी आप इस मिथ में या फिर किसी गलत फहमी में कभी भी ना रहिए कि आपको महुआ का छाल कर यूज़ करने से या फिर नीम के पत्ते यूज़ करने से या फिर सरसों का तेल और नमक यूज़ करने से, और भी बहुत सारे जड़ी बूटी है जिनका उपयोग अक्सर गांव वाले कर देते हैं या उनके बहकावे में आके कभी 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 अच्छे लोग भी उनकी बातों में आके इसका इलाज सोचते हैं कि हम घर बैठे ही कर सकते हैं। तो ये सब गलत फहमियाँ हैं, इन सबों को ना पालिए। अगर एब्सेस फॉर्मेशन होने लगा है तो बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, आप डेंटिस्ट से कंसल्ट कीजिए। कभी-कभी ये पसेस जो होती हैं उनको ड्रेन आउट करके बहुत ज़्यादा बहुत लंबा ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और थोड़े से ही कुछ मेडिसिन्स और अच्छे से हाइजीन को ठीक करने के बाद आपका ये ट्रीटमेंट जो है वो कंप्लीट किया जा सकता है। तो आप सही समय पर रहते हुए बस समय समय पर डेंटिस्ट से कंसल्ट करते रहिएगा और किसी प्रकार की कोई अगर एब्सेस फॉर्मेशन हो जाती है तो आप कंसल्ट कर लीजिए अपने डेंटिस्ट से। इसके ट्रीटमेंट जो है उसको एक एक करके मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी। आज के लिए बस इतना ही रहेगा। तो इसीलिए हमेशा अच्छी चीज़ों पे ध्यान दीजिए, गलतफहमी या मिथ के ऊपर ज़्यादा ध्यान न दीजिए, हमेशा फैक्ट्स को मानिए। तो अपना ख्याल रखिए, दांतों का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और कमेंट ज़रूर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.